सो नमस्कार, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होंगे। एंड आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं आपके सीयूईटी के रिजल्ट्स के बारे में। Then इसके बाद आपका रिजल्ट आएगा, फिर आपके दिल्ली यूनिवर्सिटी के जो एडमिशन्स है, फाइनल एडमिशन्स, वो कब से स्टार्ट होंगे, आप कब से अपनी जो पढ़ाई है फर्स्ट ईयर की फर्स्ट डे वो शुरू कर पाएंगे। तो सभी चीज़ों के बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। आज की वीडियो छोटी सी बट इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए रहने वाली है। अब देखिए, जब मैंने लास्ट वीडियो बनाई थी उसके अंदर मैंने बो-, मैंने बोला था कि आपका जो भी आपको लग रहा है एक्सपेक्टेड स्कोर आपका आने वाला है, आपके आंसर की को देख करके वो आप बताइए, हम आपके कॉलेज को प्रिडिक्ट करेंगे। तो काफ़ी सारे कमेंट्स के मैंने रिप्लाई कर दिए थे, काफ़ी सारे कुछ अभी भी बचे हुए हैं, उनके रिप्लाई भी मैं बहुत जल्द कर दूंगा, ठीक है। अगर आपको जानना है आपका कॉलेज प्रिडिक्शन तो आप भी उस वीडियो पर जाकर के कमेंट्स कर सकते हैं या फिर आप इस वीडियो के अंदर भी कमेंट कर सकते हैं। तो कि जहां तक रिजल्ट की बात है तो सबसे पहले सीयूईटी की आंसर की आती है, जो आपकी आंसर की आ चुकी है। Then इसके बाद आप ऑब्जेक्शन उठाते हैं, फिर आपकी सही जो बिल्कुल आखिरी जो फाइनल आंसर की होती है वो आती है, फिर आपका रिजल्ट आता है। तो जहां तक आपकी फाइनल आंसर की रिजल्ट की बात है तो मोस्ट प्रोबेबली वो आजकल के अंदर आ जाना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे जो न्यूज़ आर्टिकल्स है वो आ रहे हैं कि भाई अभी आने ही वाला है, सून सून सून, इस तरह से बहुत सारे आर्टिकल्स आ चुके हैं। किसी के अंदर तो लिखा हुआ है कि बस जस्ट कुछ घंटे के अंदर ही आ जाएगा, बट मोस्ट प्रोबेबली इन दिनों के अंदर ही आएगा ही आएगा, ठीक है। और जैसे ही आपका रिजल्ट आ जाएगा फाइनल रिजल्ट, then उसके बाद दिल्ली यूनिवर्सिटी अपना जो प्रोसेस है वो प्रोसीड कर देगी। क्योंकि देखिए अभी तक दिल्ली यूनिवर्सिटी जो डिपेंडेंसी है वो है आपके एनटी के ऊपर कि भाई कब एनटी आपका रिजल्ट अनाउंस करेगा, कब DU आगे बढ़ेगा, कब आपका फेजेस नेक्स्ट स्टार्ट होंगे। तो सारी सारी जो डिपेंडेंसी है वो एनटी के ऊपर अभी तक है। बट जैसे ही रिजल्ट आपका आ जाएगा, जो कि अगेन आपका आने ही वाला है इन दिनों के अंदर ही, क्या पता आज भी आ जाए आपका, क्या तक कल आ जाए, नो आइडिया, ठीक है, तो कभी भी आ सकता है। तो जैसे आपका रिजल्ट आएगा then इसके बाद आपका एडमिशन प्रोसीड हो जाएगा और फिर दिल्ली यूनिवर्सिटी अपना इंडिपेंडेंट होकर के अपना प्रोसेस जो है वो पूरा कर सकेगी। तो देखिए जब आपका रिजल्ट आएगा तो उसके बाद आपको प्रेफरेंसेस वगैरह फिल करनी होती है, वो आपका प्रोसेस पूरा स्टार्ट हो जाता है। Then इसके बाद आपका फाइनल जो आप बोल सकते हो कि, आ, आपका जो फाइनल एडमिशन है वो स्टार्ट हो जाता है, merit list आनी शुरू हो जाती है। merit list आते ही फिर आपका एडमिशन होने के बाद लगभग 20 या 25 दिन के बाद आपका जो, अ, क्लासेस है वो कमेंस हो जाती है, क्लासेस आपकी स्टार्ट होती है। तो जहां तक क्लासेस स्टार्ट होने की बात है तो वो आपकी मोस्ट प्रोबेबली जो क्लासेस हैं वो आपकी अगस्त के एंड तक या फिर सितंबर फर्स्ट सितंबर के आसपास आपकी जो क्लासेस हैं वो स्टार्ट यहाँ पर होने के चांसेस बन जाते हैं। और हर बार ही, सिर्फ इस बार नहीं बल्कि हर, हर बार ही सितंबर के स्टार्टिंग में या फिर अगस्त के बिल्कुल एंड में ही इसके आसपास आपकी जो क्लासेस हैं वो दिल्ली यूनिवर्सिटी की स्टार्ट होती है। तो टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी है, आपका रिजल्ट आ जाएगा, then इसके बाद आपके प्रोसेस भी हो जाएगा और आपकी जो क्लासेस है वो स्टार्ट हो जाएंगी। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपका जो भी आपको स्कोर एक्सपेक्टेड लग रहा है आप कमेंट्स के अंदर बताइए, हम कॉलेज भी प्रिडिक्ट कर देंगे, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए bye bye and tata, and channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।